शहर में वास्तविक आपातकालीन स्थिति में सरकार के विभिन्न विभागों और अन्य संबंधित पक्षों के बीच समन्वय, तैयारी क्षमता और सतर्कता तैयारियों का आकलन करने के लिए सोमवार 20 मार्च को ओएनजीसी के सूरत हजीरा संयंत्र में एक ऑफ साइट मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया है। मॉक ड्रिल ओएनजीसी हजीरा प्लांट परिसर स्थित ट्रक में लदे एलपीजी टैंक में अचानक लीकेज की घटना के संबंध में आयोजित की गई थी। एनएच 53 के पास प्लांट और धुएँ का एक बड़ा बादल दिखाई दिया। इसी बीच ठंडे वाष्प से चलने वाले एक व्यक्ति को एक पेशेवर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में ले जाया गया और उसका इलाज किया गया। स्तर दो के आपात स्थिति घोषित की गई और पैरामेडिक्स को बुलाया गया। वापस का बादल राजमार्ग की ओर बढ़ा और अचानक चिंगारी से प्रज्वलित हो गया। इसके बाद घटना को तीसरे स्तर के आपात स्थिति घोषित की गई। इसी और शहरी आपदा प्रबंधन को सूचना दिया गया। स्थानीय आपातकालीन प्रतिक्रिया टीम ने मौके पर पहुंचकर पूरी घटना का तुरंत जवाब दिया और आग में झुलसे दो व्यक्तियों को तात्कालिक इलाज के लिए सिविल अस्पताल में स्थानांतरित किया गया। टैंकर के नीचे लगातार आग लग रही थी, जिससे टैंकर में भरा ईंधन गर्म हो गया था। स्थानीय आपदा प्रबंधक द्वारा जिला स्तरीय संगठन को सूचित किया गया और इसके निर्देशन में कार्य जारी रहा, जो अंततः आग पर काबू पाने में सफल रहा।